नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, बेसिक शिक्षा विभाग से संबंधित एक महत्वपूर्ण वीडियो मैं आप सभी लोगों के लिए लेके आया हूं। हमारे बेसिक शिक्षा विभाग में नित नित नए नए कार्य हो रहे हैं। ऐसे में हमारे कुछ शिक्षक भी आपा खो देते हैं, क्योंकि इतना प्रेशर आ गया है कि उन्हें पता ही नहीं चल पाता वे क्या कर देते हैं। ऐसी एक शर्मनाक घटना हुई जिसमें बाथरूम की चाबी मांगने पर स्कूल में बवाल हो गया और वीडियो बना रही शिक्षिका को हेडमास्टर ने पीट दिया। काफी शर्मनाक घटना है। सभी शिक्षक प्रेशर में हैं क्योंकि इतना ज़्यादा बर्डन हो गया है कागजी कार्य का, और निपुण भारत में काफ़ी शिक्षकों को मेहनत भी करनी पड़ रही है, इसके साथ साथ कुछ एक्स्ट्रा वर्क भी करने पड़ रहे हैं। ऐसे में अगर इस तरह की घटना होती है तो उससे सभी डिपार्टमेंट को शर्मसार होना पड़ता है। तो साथियों, ऐसा काम ना करें जिससे सभी को शर्मसार होना पड़े। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर ये कहाँ की घटना है। वीडियो बनाने का मकसद किसी को क्रिटिसाइज करना नहीं है, लेकिन इस तरह की घटना करते हैं तो उसमें सभी को शर्मसार होना पड़ता है। तो चलिए देखते हैं। ये घटना है यूपी के एटा जिले की। एक स्कूल में बाथरूम की चाबी मांगने पर बवाल हो गया। आरोप है कि चाबी मांगने पर पहले तो प्रधानाध्यापक ने मना कर दिया, फिर ऐसी चाबी थमा दी जिससे ताला नहीं खुला। इस पर सहायक अध्यापिका वीडियो बनाने लगी तो गुस्से में आकर प्रधान अध्यापक ने उनकी पिटाई कर दी और सिर पकड़कर दीवार में दे मारा। यह सब देख वहां जुटे ग्रामीणों ने प्रधानाध्यापक को पकड़कर पीट दिया, फिर पुलिस को सूचना दी। शिक्षिका की शिकायत पर मामले की रिपोर्ट दर्ज कर ली गई है। देखिए कितनी शर्मनाक घटना है। पहले तो एक महिला शिक्षिका को हाथ ही नहीं लगाना चाहिए। चाबी मांग रही है उसे चाबी दे देनी चाहिए, आप चाबी गलत दे रहे हैं। कुछ प्रधान अध्यापक, सभी नहीं, सभी हमारे प्रधान अध्यापक अच्छे हैं, लेकिन कुछ ऐसे हैं जो आप विद्यालय की संपत्ति को अपनी प्रॉपर्टी समझने लगते हैं। इसी तरह का ये मामला आया है। सही मामला तो बाद में ही पता चलेगा, लेकिन शिक्षिका को भी वीडियो नहीं बनानी चाहिए थी, उन्होंने वीडियो भी गलत बनाई। अपने मामले को अपने आप सुलझाएं तो ज़्यादा बेहतर होता है, लेकिन जब इस तरह का मामला होता है तो ये पूरे समाज में जाता है और इमेज खराब होती है। आगरा इतमादौला थाना क्षेत्र के मोती महल यमुना ब्रिज की रहने वाली शिक्षिका गुंजन ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि वह प्राथमिक विद्यालय खुसरई में सहायक अध्यापक के पद पर तैनात है। प्रधानाध्यापक पद पर अनीता देवी है। इसी परिसर में बने पूर्व माध्यमिक विद्यालय में अनीता देवी के पति सत्य प्रकाश प्रधान अध्यापक के पद पर तैनात हैं। गुंजन की ड्यूटी बीएलओ के पद पर पूर्व माध्यमिक विद्यालय में लगी है। वह ड्यूटी करने के लिए रविवार को स्कूल आई थी।
उसने पूर्व माध्यमिक विद्यालय के प्रधानाध्यापक सत्य प्रकाश से बाथरूम की चाबी मांगी। आरोप है कि पहले तो उन्होंने चाबी देने से इनकार कर दिया, बाद में चाबी दी तो उससे ताला नहीं खुला। गुंजन इसका वीडियो बनाने लगी, इस पर सत्य प्रकाश भड़क गए। उन्होंने गुंजन से मारपीट शुरू कर दी। गुंजन का सिर दीवार में दे मारा। गुंजन की चीख सुनकर ग्रामीण पहुँच गए और सत्य प्रकाश को पकड़ लिया। ग्रामीणों ने सत्य प्रकाश की पिटाई कर दी। इसके बाद पुलिस को सूचना दी। पुलिस दोनों पक्षों को थाना अवागढ़ ले गई। बताया जा रहा है कि घटना के बाद शिक्षिका गुंजन पर समझौता करने का दबाव बनाने के लिए कई लोग पहुँचे। ग्रामीणों ने शिक्षक पर लगाए गंभीर आरोप। थाने पहुँचे ग्रामीणों ने प्रधान अध्यापक पर गंभीर आरोप लगाए हैं। एक ग्रामीण ने यह तक आरोप लगा दिया कि बच्चों को दाखिला नहीं देते हैं, कई साल से यहीं पर तैनात हैं, सही से बच्चों को पढ़ाते भी नहीं है। देखिए, इस तरह के आरोप प्रत्यारोप तो फिर लगेंगे जब इस तरह का कांड होता है। हालाँकि सही आरोप, सभी आरोप सही नहीं होंगे, असली तो पता तभी चलेगा कि जब इसकी विवेचना होगी, दोनों पक्षों की गलती होगी। ऐसा नहीं है कि प्रधान अध्यापक ने भी एकदम से ही सिर मार दिया होगा, कुछ ना कुछ तो हुआ होगा, लेकिन प्रधान अध्यापक को इस तरह से हाथ नहीं उठाना चाहिए, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा डिपार्टमेंट को संसार होना पड़ता है। सब यही सोचते हैं कि शिक्षक ऐसे ही होते हैं क्या। आवागढ़ के एसएचओ फूल चंद्र ने बताया कि बाथरूम की चाबी मांगने को लेकर विवाद हुआ है। सहायक अध्यापिका बीएलओ ने बाथरूम की चाबी मांगी थी। प्रधान अध्यापक पिटाई का आरोप है। वहीं ग्रामीणों ने प्रधान अध्यापक की पिटाई कर दी है। शिक्षिका की तहरीर पर रिपोर्ट दर्ज कर ली गई है। एटा के बीएसए संजय सिंह ने बताया कि खुसरई में शिक्षिका की मारपीट के मामले की जानकारी मिली है। इस मामले की जाँच कराकर विभागीय कार्रवाई कराई जाएगी। देखिए, थोड़े से गुस्से में इन्होंने अपना कितना नुकसान कर लिया, अपनी बदनामी कराई और इसके साथ साथ विभागीय कार्रवाई भी इनको झेलनी पड़ेगी। तो ऐसा काम ना करें, ठीक है, प्रेशर है, काफी काम करने पड़ रहे हैं, लेकिन हमें ये काम करने होंगे, निपुण भारत बनाना होगा और इससे ज्यादा भी काम आपके सामने आएगा। लेकिन खुशी खुशी इस काम को करें, अपने डिपार्टमेंट में अपने स्कूल परिसर के सभी शिक्षकों के साथ मिलजुल कर रहें, तभी काम चल पाएगा। आज की वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, वीडियो पे कमेंट्स करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।